नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है बालचंद्र। Brahmandsiddhi Astro में आप सभी का स्वागत है। आज के इस वीडियो में हम चर्चा करेंगे दिनांक 22 अगस्त 2022 का संपूर्ण राशिफल। उससे पहले आज के दिन का जो पंचांग है उसके बारे में चर्चा करेंगे। आज का जो दिन है सोमवार का है, शुभकृत नाम संवत्सर है, सूर्य का दक्षिणायन चल रहा है, ऋतु वर्षा का है, महीना श्रावण का है, कृष्ण पक्ष की ग्यारहवीं तिथि है, नक्षत्र मृग है, योग वज्र है। दिन का जो करण है वह भव है और जो रात का करण है वह बाल है। आज के दिन का जो कुलिक काल है वह शुरुआत होगा दोपहर दो बजकर पाँच मिनट से लेकर तीन बजकर इकतालीस मिनट तक और अभिजीत मुहूर्त दोपहर बारह बजकर पाँच मिनट से लेकर बारह बजकर तिरपन मिनट तक का होगा। कुलिक काल और अभिजीत मुहूर्त दिन के शुभ कालावधि कहे जाते हैं। इसमें किसी भी प्रकार के महत्वपूर्ण काम या फिर निर्णय बिल्कुल भी नहीं लेना। उसी प्रकार आज के दिन का जो राहु काल है वह शुरुआत होगा सुबह सात बजकर इकतालीस मिनट से लेकर नौ बजकर सत्रह मिनट तक और यमगंड काल दोपहर दस बजकर तिरपन मिनट से लेकर ग्यारह बजकर उनतीस मिनट तक का होगा। राहु काल और यमगंड काल दिन के अशुभ कालावधि कहे जाते हैं। इसमें किसी भी प्रकार के महत्वपूर्ण काम या फिर निर्णय बिल्कुल भी नहीं लेना। उसी प्रकार आज के दिन का जो चंद्रमा है, यह चंद्रमा संपूर्ण दिन मिथुन राशि में भ्रमण करेगा। यह चंद्रमा गुरु के साथ केंद्र योग करने जा रहा है। यह ग्रह स्थिति सामने रखते हुए बारह राशियों का राशिफल क्या होगा, इस विषय पर अब हम चर्चा करेंगे। तो सबसे पहली राशि है मेष राशि। मेष राशि के तृतीय भाव में चंद्रमा का भ्रमण है और आप ही के व्यय भाव में स्थित गुरु के साथ यह चंद्रमा केंद्र योग करने जा रहा है। तो आज का जो दिन है आपके लिए बिजी डे साबित हो सकता है। कुछ महत्वपूर्ण काम आप हाथ में ले सकते हैं और वो पूरे होते हुए भी नजर आएंगे। डॉक्यूमेंटेशन के बारे में यदि आपको कोई कमिटमेंट, प्रॉमिसेस, किसी भी प्रकार के काम है वो आप हाथ में ले सकते हैं और वो पूरे होते हुए भी नजर आएंगे। सिर्फ आप अपने जो खर्चे रहेंगे, स्पेंडिंग रहेंगे, उसके ऊपर थोड़ा ध्यान देना आवश्यक होगा। इसके बाद की जो राशि है वो है वृषभ राशि। वृषभ राशि के द्वितीय भाव में चंद्रमा का भ्रमण है और आप ही के लाभ भाव में स्थित गुरु के साथ यह चंद्रमा केंद्र योग करने जा रहा है। काफ़ी अच्छा दिन है आपके लिए। आज के दिन आपको कुछ अच्छे लाभ वगैरह मिलने की संभावना काफ़ी अच्छी बन रही है। उसी प्रकार आज के दिन आपको थोड़े खर्चे वगैरह भी हो सकते हैं, लेकिन जो भी खर्चे होंगे वो आपके लिए पॉजिटिव होंगे। उसी प्रकार आपके जो मित्र परिवार होंगे उनके साथ भी आपका कहीं बाहर घूमना फिरना या फिर उनके साथ बातचीत वगैरह होने की संभावना भी अच्छी बन रही है। मोटे तौर पर देखा जाए तो दिन आपके लिए शुभ फलदायी साबित होगा।
इसके बाद की जो राशि है वो है मिथुन राशि। मिथुन राशि में ही चंद्रमा का भ्रमण है और आप के दशम भाव में स्थित गुरु के साथ यह चंद्रमा केंद्र योग करने जा रहा है। बहुत अच्छा दिन है आपके लिए। आज आपका जो कॉन्फिडेंस है वो काफ़ी अच्छा देखा जाएगा। आज कितना बहुत ज़्यादा एक्टिव भी दिखाई दोगे। आज जो आप काम करोगे वो पॉजिटिव होते हुए नजर आएंगे। सिर्फ जो भी आपका कार्य क्षेत्र है उससे रिलेटेड छोटी मोटी बातें आज आपके ध्यान में रह सकती है। छोटे मोटे स्ट्रेस या फिर टेंशन आपके कार्य क्षेत्र से रिलेटेड हो सकते हैं, लेकिन मोटे तौर पर देखा जाए तो दिन आपके लिए शुभ फलदायी साबित होगा। इसके बाद की जो राशि है वो है कर्क राशि। कर्क राशि के व्यय भाव में चंद्रमा का भ्रमण है और आप के भाग्य भाव में स्थित गुरु के साथ यह चंद्रमा केंद्र योग करने जा रहा है। तो आज का जो दिन है थोड़ा घूमना फिरना हो सकता है, लेकिन आपके काम नहीं बन पाएंगे, जिसकी वजह से थोड़ा सा स्ट्रेस आप पर बना रहेगा। लेकिन कुल मिला के देखा जाए कोई बड़ी प्रॉब्लम या कॉम्प्लिकेशंस आज के दिन आपको नहीं आने वाले। तो थोड़ा सा आज आपका जो मूड है वो नॉर्मल नहीं होगा, लेकिन दिन वैसे आपके लिए मध्यम साबित होगा। इसके बाद की जो राशि है वो है सिंह राशि। सिंह राशि के लाभ भाव में चंद्रमा का भ्रमण है और आपके अष्टम भाव में स्थित गुरु के साथ यह चंद्रमा केंद्र योग करने जा रहा है। काफ़ी अच्छा दिन है आपके लिए, कुछ अच्छे लाभ मिल सकते हैं। मित्रों के साथ कहीं बाहर घूमना फिरना हो सकता है। और पिछले करीबन सात पाँच छः दिन में आपने देखा होगा कि आपका जो कॉन्फिडेंस है वो भी काफ़ी अच्छा नज़र आ रहा है। तो कुल मिला के देखा जाए तो दिन आपके लिए शुभ फलदायी साबित होगा। इसके बाद की जो राशि है वो है कन्या राशि। कन्या राशि के दशम भाव में चंद्रमा का भ्रमण है और आप ही के सप्तम भाव में स्थित गुरु के साथ यह चंद्रमा केंद्र योग करने जा रहा है। तो जो भी आपका कार्य क्षेत्र है उससे रिलेटेड आज आप ज़्यादा बिजी हो सकते हो। उससे रिलेटेड छोटे मोटे जो बातें हैं या फिर जो स्ट्रेस है वो आज के दिन आपके हो सकते हैं। थोड़ा सा आपके जो वैवाहिक जोड़ीदार हैं उनके साथ छोटे मोटे बातों को लेकर तकरार हो सकती है, लेकिन मोटे तौर पर अगर देखा जाए तो दिन आपके लिए शुभ फलदायी साबित होगा। इसके बाद की जो राशि है वो है तुला राशि। तुला राशि के भाग्य भाव में चंद्रमा का भ्रमण है और आप ही के व्यय भाव में स्थित बुध के साथ यह चंद्रमा केंद्र योग करने जा रहा है। तो आज का जो दिन है आपके लिए काफ़ी ज़्यादा शुभ फलदायी साबित होगा। आज आपका घूमना फिरना हो सकता है, महत्वपूर्ण काम भी आप हाथ में ले सकते हो। सिर्फ आपको अपने सेहत के बारे में थोड़ा ध्यान देना होगा। मोटे तौर पर देखा जाए तो दिन आपके लिए शुभ फलदायी साबित होगा।
इसके बाद की जो राशि है वो है वृश्चिक राशि। वृश्चिक राशि के अष्टम भाव में चंद्रमा का भ्रमण है और आप ही के पंचम भाव में स्थित गुरु के साथ यह चंद्रमा केंद्र योग करने जा रहा है। तो आज अगर आप किसी व्याधि से पीड़ित हो तो उसके जो कुछ लक्षण हैं वो आज के दिन आपको दिखाई दे सकते हैं। उसी प्रकार अगर आप शेयर मार्केट से डील करते हो तो आज के दिन बड़े ट्रेड बिल्कुल भी नहीं करना, बड़ी रिस्क बिल्कुल नहीं लेना, क्योंकि वो जो रिस्क है जैसा आप चाहते हो उस प्रकार से बातें नहीं होगी। तो थोड़ा सा खुद पर संयम रखना आवश्यक होगा। इसके बाद की जो राशि है वो है धनु राशि। धनु राशि के सप्तम भाव में चंद्रमा का भ्रमण है और आप के चतुर्थ भाव में स्थित गुरु के साथ यह चंद्रमा केंद्र योग करने जा रहे हैं। तो अगर आप विवाहित हो तो आपकी जो वैवाहिक जोड़ीदार है उनके साथ छोटी मोटी बातों को लेकर तकरार हो सकती है, लेकिन ये जो तकरार है, ये जो प्रॉब्लम है वो कोई बड़ा रूप नहीं लेगी, लेकिन फिर भी आपको थोड़ा चौकन्ना रहना आवश्यक होगा। इसके बाद की जो राशि है वो है मकर राशि। मकर राशि के षष्ठ भाव में चंद्रमा का भ्रमण है और आपके तृतीय भाव में स्थित गुरु के साथ ये चंद्रमा केंद्र योग करने जा रहा है। तो जहाँ पर आप काम करते हो, नौकरी करते हो या फिर व्यवसाय करते हो, वहाँ पर के जो सहकर्मी होंगे उनके साथ छोटी मोटी बातों को लेकर तो तू मैं हो सकती है और वो थोड़ी बढ़ भी सकती है। तो इसी के ऊपर आपको थोड़ा सा फोकस करना, कॉन्सेंट्रेट करना आवश्यक होगा। इसके बाद की जो राशि है वो है कुंभ राशि। कुंभ राशि के पंचम भाव में चंद्रमा का भ्रमण है और आप ही के द्वितीय भाव में स्थित गुरु के साथ यह चंद्रमा केंद्र योग करने जा रहा है। तो अगर आप किसी के रिलेशनशिप में हैं उनके साथ छोटी मोटी बातों को लेकर तकरार हो सकती है और वो थोड़ा बढ़ भी सकती है। आज के दिन अगर आप शेयर मार्केट से डील करते हो तो बड़े ट्रेड, बड़े रिस्क बिल्कुल भी नहीं लेना। स्वास्थ्य के बारे में भी थोड़ा बहुत ध्यान देना आवश्यक होगा। इसके बाद की जो राशि है वो है मीन राशि। मीन राशि के चतुर्थ भाव में चंद्रमा का भ्रमण है और आप के राशि में स्थित गुरु के साथ यह चंद्रमा केंद्र योग करने जा रहा है। तो आज का जो दिन है आप घर पर रहना पसंद करो, करोगे, आराम करना पसंद करोगे, लेकिन स्ट्रेस इतने ज़्यादा बढ़ जाएंगे कि आराम करना ये करीबन कठिन हो जाएगा। घर के जो लोग हैं, खास करके आपके उम्र से छोटे जो महिला वर्ग रहेंगे, उनके साथ छोटी मोटी बातों को लेकर तकरार हो सकती है। बस उसी के ऊपर आपको थोड़ा ध्यान देना आवश्यक होगा। तो दोस्तों, ये था दिनांक 22 अगस्त 2022 का संपूर्ण राशिफल। आपको ये राशिफल कैसे लगा, आपने किस प्रकार से अनुभव किया, नीचे कमेंट बॉक्स में ज़रूर कमेंट करना। और अपना जो चैनल है brahmandsiddhi astro, इसे भी लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर करना। धन्यवाद।